Hello everyone, Padhre classes पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो कैसे हो सारे? उम्मीद करता हूँ सारे एकदम बढ़िया होंगे और सबकी तैयारी भी बिल्कुल अच्छे से चल रही होगी। तो लास्ट क्लास में हमने स्टार्ट किया था चैप्टर नंबर सिक्स ट्राइंगल्स, और उससे रिलेटेड जो भी कंसेप्ट थे, जो भी एग्जाम्पल्स थे, हम क्लास में कल डिस्कस किए थे। उम्मीद करता हूँ आपने घर जाके ज़रूर अच्छे से रिवाइज कर लिए होंगे और अच्छे से प्रैक्टिस भी कर ली होगी। तो कल सबसे पहले जो हमने चीज़ देखी थी वो क्या देखी थी? सिमिलरिटी के बारे में देखा था हमने कि सिमिलर कोई भी पॉलीगन्स, कोई भी पॉलीगन अगर सिमिलर होगा तो उसके लिए क्राइटेरिया हम कौन सा यूज़ करें, किस क्राइटेरिया के बेस पे हम कहेंगे कि वो पॉलीगन क्या है आपका सिमिलर है। ठीक है, तो मेनली हमने सिमिलरिटी के बारे में कल डिस्कस किया था। आपकी जो एक्सरसाइज 6.1 थी वो हमने कंप्लीट कर ली थी। सारे क्वेश्चन मेनली सिमिलरिटी के ऊपर, मतलब वन लाइनर क्वेश्चन थे 6.1 के अंदर। तो उम्मीद करता हूँ सबको समझ में आ गया होगा कि सिमिलरिटी और कॉन्ग्रुएंसी के बीच में क्या फ़र्क होता है। वैसे फिर भी अगर ब्रीफली बता दूं मैं, कॉन्ग्रुएंसी में क्या होता है, आपके जो पॉलीगन्स होते हैं उनका साइज और शेप दोनों चीज़ सेम होती है, बट जब आप बात करते हो सिमिलरिटी की तो सिमिलरिटी के केस में जो आपका शेप होगा वो सेम होगा, बट ज़रूरी नहीं है कि आपका जो साइज हो पॉलीगन का वो भी सेम हो। ठीक है, तो आज हम वहीं से डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस को। दो थ्योरम्स मैंने आपको कल करवाई थी, एक तो करवाई थी बीपीटी बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम, और सेकंड आपको करवाई थी converse of BPT, converse of BPT जो कि converse of basic proportionality theorem. इसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं एक बार, ताकि जो भी क्वेश्चन आज करेंगे हम कंप्लीटली वो आपकी बीपीटी के ऊपर बेस्ड होंगे, वही प्रॉपर्टी आपकी अप्लाई होगी। प्रूफ उम्मीद करता हूं सबको समझ में आ गया होगा अच्छे से, और खुद अपनी तरफ से प्रैक्टिस करके भी देखना, तभी जाके एग्जाम में अच्छे से लिख पाओगे। ठीक है, तो सबसे पहले बीपीटी क्या कहती है उसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। बीपीटी जो कल हमने प्रूफ किया था, बीपीटी क्या कह रही थी, अगर कोई triangle है, अगर हमारे पास कोई triangle है, ठीक है, उसमें एक ऐसी कोई लाइन है, ये मान लो triangle हमने मान लिया ए बी सी, और ई एफ कोई लाइन है जो पैरेलल है किसके, ई एफ कोई लाइन है जो पैरेलल है किसके, बी सी के। ठीक है, ई एफ कोई लाइन आपको गिवन है जो कि किसके पैरेलल है, बी सी के पैरेलल है। अगर ऐसी कंडीशन आपको गिवन है तो बीपीटी क्या कहती है, जो ई एफ लाइन है वो अदर टू साइड को, जिस साइड के पैरेलल है उसको छोड़ के जो अदर टू साइड्स है उसको इक्वल रेशियो में डिवाइड करेगी। मतलब कि आपका ए ई बाई ई बी किसके बराबर होगा, A F by F C के बराबर होगा। ठीक है, ये आपकी कहती है बीपीटी, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। अगर बात करते हैं कन्वर्स ऑफ बीपीटी की, कन्वर्स ऑफ बीपीटी की, तो तब क्या कन्वर्स ऑफ बीपीटी क्या कहती है, अगर हमारे पास रेशियो गिवन है, कि अगर हमारे पास ऐसी चीज गिवन है कि कोई एक लाइन है, कोई भी एक लाइन है जो अदर टू साइड्स को, किसी भी दो साइड्स को इक्वल रेशियो में डिवाइड करती है, मतलब कि इफ ये कंडीशन हमारे पास यहाँ पे गिवन होती थी तो ये चीज ट्रू होती थी। बट कन्वर्स ऑफ बीपीटी में क्या गिवन है, अगर ये गिवन है कि ए ई बाई ई बी का रेशियो किसके बराबर है, A F by F C के बराबर है, then जो आपकी ई एफ लाइन होगी वो क्या होगी, हमेशा पैरेलल होगी किसके, बी सी के पैरेलल होगी। ये चीज आपकी क्या कहती है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी कहती है, ठीक है। मतलब बिल्कुल उल्टा, अगर ये गिवन है कि ई एफ पैरेलल है बी सी के, तो हम कौन सी प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं बीपीटी से, this by this is equals to this by this, ठीक है। बट कन्वर्स ऑफ बीपीटी क्या कहती है, अगर आपको रेशियो गिवन है कि ये इसके बराबर है इसका रेशियो, तो हम क्या कह सकते हैं, जो ये लाइन है, जो लाइन है ये इस लाइन के थर्ड साइड के क्या है, पैरेलल है। ये आपकी कहती है कन्वर्स ऑफ बीपीटी, ठीक है। तो इन्हीं के ऊपर क्वेश्चन करेंगे आज हम, तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, और क्वेश्चन से काफी अच्छे से आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन गिवन है यहाँ पे, if a line intersect sides A B and A C of triangle A B C at D and E respectively and is parallel to B C, prove that A D by A B का ratio A D by A B complete का रेशियो किसके बराबर है, A E divide by A C के बराबर है। यहाँ पे क्या कह रहा है ये क्वेश्चन में आपसे क्या कहा गया है, क्वेश्चन पे आपसे ये कहा गया है कि ए बी सी कोई एक triangle है, ठीक है, उसमें एक लाइन है कौन सी, डी ई, ठीक है, जो कि क्या है, पैरेलल है किसके, बी सी के पैरेलल है। जो आपकी ये लाइन है डी ई जो लाइन है ये क्या है आपकी, बी सी के पैरेलल है। तो आपसे ये कहा गया कि प्रूफ करो A D divide by A B, A D divide by A B का ratio A E divide by A C के बराबर है। ये चीज आपको प्रूफ करनी है। बट बीपीटी में हम क्या प्रूफ करते थे, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम तो ये कहती है कि भैया अगर ये लाइन इसके पैरेलल है तो A D divide by D B is equals to A E divide by E C के बराबर होता है। बट ये चीज कहां से आ गई, ये भी आपका एक बीपीटी का ही पार्ट है। इस थ्योरम को प्रूव करते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम से हम क्या-क्या चीजें लिख सकते हैं, ठीक है, ये भी हम बीपीटी से लिख सकते हैं, ठीक है। अभी हम प्रूव करेंगे कि अगर ये लाइन इसके पैरेलल है तो ये चीज भी आपकी ट्रू होती है। तो हम कैसे प्रूव करेंगे, देखो थोड़ा लॉजिक आपको बता दूं यहाँ पे मैं। लॉजिक जो हम यूज करेंगे वो क्या यूज करेंगे, हमारे पास गिवन है जो डीई लाइन है वो क्या है, पैरेलल है आपसे बीसी के पैरेलल है, वो क्या है, बीसी के पैरेलल है। जो डीई लाइन है वो बीसी के पैरेलल है। अगर ये पैरेलल है तो बीपीटी हम इजीली अप्लाई कर सकते हैं। बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम क्या कहती है, AD डिवाइड बाई डीबी किसके बराबर होगा, AE divide by EC के बराबर होगा। ये आपकी क्या कहती है, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी हम कहती है। तो हम क्या करेंगे, हमें क्या चाहिए, एडी चाहिए, एई भी चाहिए, बट यहाँ पे एबी और एसी है, बट यहाँ पे क्या है, डीबी और ईसी। तो एबी बनाने के लिए डीबी में हमें क्या करना पड़ेगा, डीबी में हमें एडी ऐड करना पड़ेगा, तभी जाके हमारे पास क्या होगा, पूरा कंप्लीट एबी बनेगा। और ईसी में हमें क्या ऐड करना पड़ेगा, एई ऐड करना पड़ेगा, तभी जाके आपका कंप्लीट क्या बनेगा, एसी यहाँ पे बनेगा। ठीक है, तो मतलब कि डीबी में ऐड करने के लिए, ऐड करने का तरीका मैंने आपको बताया था, दोनों तरफ अगर प्लस वन कर दोगे तो न्यूमरेटर जो डिनोमिनेटर है वो आपका न्यूमरेटर में ऐड हो जाएगा, बट हमें डीबी में ऐड करना है, तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसका रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा। इसको हम क्या लिख देंगे, डीबी बाई एडी किसके बराबर होगा, ईसी बाई एई के। ऐसा हम लिख सकते हैं। अगर हम रेसिप्रोकल करें तो वैल्यू के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम दोनों तरफ रेसिप्रोकल कर रहे हैं। ये नहीं है कि इस साइड इस साइड हमने रेसिप्रोकल कर दिया, ये एज it is, ये गलत, जो भी करेंगे दोनों तरफ। ठीक है, अब अगर एडी में ऐड कर दूं मैं क्या, प्लस वन, अगर दोनों तरफ यहां पे प्लस वन ऐड कर दूं, एलसीएम लेंगे तो हमारे पास न्यूमरेटर की टर्म क्या बनेगी, डीबी प्लस में एडी, डीबी प्लस में एडी किसके बराबर, एबी के बराबर, ईसी प्लस में एई किसके बराबर, एसी के बराबर। वही चीज हमें चाहिए, तो रेसिप्रोकल कर देंगे तो ये आंसर हमारे पास आ जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं प्रूफ की तरफ, इसके सॉल्यूशन की तरफ। तो सॉल्यूशन देखते हैं अब कैसे करेंगे। लॉजिक आपको समझ में, देखो जो भी ट्राइंगल्स, जो भी ज्योमेट्री के जो भी चैप्टर्स हैं आपको वो क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आपको ये पता हो जाना चाहिए कि क्वेश्चन में लॉजिक क्या लग रहा है, किस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, अब चलते हैं डायग्राम बना लेते हैं यहाँ पे हम दोबारा से एक बार। ये triangle आपको गिवन था ए बी सी, और लाइन कौन सी गिवन थी, डी और ई। यहाँ पे लाइन आपको गिवन थी डी और ई। ठीक है, अब सबसे पहले लिखें गिवन क्या क्या है हमारे पास। लाइन गिवन ये है कि एक triangle है एबीसी और डी और ई ऐसे पॉइंट है, जो लाइन है डी डी ई वो क्या है, पैरेलल है बी सी का, और प्रूफ करना है A D by A B किसके बराबर है, ए ई बाई ए सी के बराबर है। ठीक है, तो सबसे पहले गिवन लिख लेते हैं, क्या चीज गिवन है आपको। गिवन ये है कि एबीसी एक triangle है, मेनली जो चीज लिखनी है डी जो है वो पैरेलल है किसके, बीसी के, ये चीज मेनली आपको यहाँ पे गिवन है। ठीक है, फिर चलते हैं हम प्रूफ क्या करना है हमें, टू प्रूफ, हमें प्रूफ क्या करना है कि A D by A B, A D by A B किसके बराबर है, ए ई बाई ए सी के बराबर है। यही चीज प्रूफ करनी है ना, A D by A B किसके बराबर है, ए ई बाई ए सी के बराबर है। ये चीज हमें क्या करनी है यहाँ पे प्रूफ करनी है। अब चलते हैं हम प्रूफ की तरफ। ठीक है, तो प्रूफ कैसे करेंगे देखो। अब तो प्रूफ के लिए क्या है, इन triangle एबीसी के अंदर जो आपको गिवन है डीई क्या है, पैरेलल आपकी बीसी के बराबर पैरेलल है। मतलब कि in triangle ABC we have जो आपकी डीई है वो क्या है, पैरेलल है बीसी के, ठीक है। triangle एबीसी के अंदर जो आपकी डीई लाइन है वो क्या है, पैरेलल है बीसी के। देयरफॉर जो आपका एडी डिवाइड बाय डीबी किसके बराबर होगा, एई डिवाइड बाय ईसी के। ऐसा क्यों, क्यों हुआ? यूजिंग बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। क्यों? जो अगर डीई आपकी पैरेलल है बीसी के तो हम क्या कह सकते हैं, एडी बाई डीबी का रेशियो किसके बराबर होगा, एई बाई ईसी के बराबर होगा, यूजिंग थ्योरम 6.1 जो कि आपकी किसकी है, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम है जो आपकी कहती है, ठीक है। तो यहां पे लिख देंगे हम यूजिंग, यूजिंग बीपीटी, ठीक है, यूजिंग बीपीटी से हम ये चीज कह सकते हैं। बट हमें क्या चाहिए, यहाँ पे ए बी चाहिए, यहाँ पे ए सी चाहिए। तो इसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे, पैसे पहले इसको क्या कर लेंगे, रेसिप्रोकल कर लेंगे। क्यों? क्योंकि हमें न्यूमरेटर में ऐड कर सकते हैं, हम डिनोमिनेटर में कोई भी चीज ऐड नहीं कर सकते। अगर हम प्लस वन करेंगे तो एलसीएम लेने के बाद जो चीज ऐड होगी वो आपकी न्यूमरेटर में होगी, ना कि डिनोमिनेटर में। इसी वजह से पहले हम दोनों तरफ क्या कर देंगे, रेसिप्रोकल कर देंगे। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, डीबी बाई ए डी बराबर है ई सी बाई ए ई के, ठीक है, इसके बराबर है। अब क्या करेंगे, adding one on both side, adding one on both sides, ठीक है, दोनों तरफ क्या कर देंगे, वन ऐड कर देंगे। तो dB by A D plus one, यहां पे क्या आएगा, dB by A D plus में वन बराबर है आपका किसके, E C by A E, E C by A E plus में वन। एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आएगा हमारे पास, एडी, यहां पे कितना आएगा, डीबी प्लस में एलसीएम वन लेंगे प्लस में एडी, यहां पे कितना आएगा LCM AE, LCM EC plus में यहां पे राइट हैंड साइड में कितना आएगा आपका, वन से लेंगे एई इंटू में वन एई के बराबर आएगा। अब एक बात बताओ, डीबी प्लस एडी किसके बराबर है और ईसी प्लस एई किसके बराबर है? डीबी प्लस एडी कंप्लीटली किसके बराबर है, ए बी के बराबर है, और ईसी प्लस में एई किसके बराबर है, ए सी के बराबर है। तो हम यहां पे क्या लिख सकते हैं, डीबी प्लस एडी किसके बराबर है आपका, ए बी के बराबर है, और EC plus AE किसके बराबर है आपका, AC के बराबर है, ठीक है, ठीक है। अब दोबारा से क्या कर दो, इसको रेसिप्रोकल कर दो। क्यों? क्योंकि हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए AD by AB is equals to AE by AC। तो दोबारा से क्या कर देंगे हम, इसका रेसिप्रोकल कर देंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, AD by AB बराबर है AE by AC के। और ये भी किसका पार्ट है आपका, ये भी बेसिक प्रोपोर्शनलिटी का ही पार्ट है कि अगर आपकी बीपीटी ट्रू है, अगर आपकी बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम ट्रू है, मतलब कि अगर आपकी कोई लाइन है जो इस लाइन के पैरेलल है, तो हम क्या कह सकते हैं, पहली कंडीशन हम ये चीज कह सकते हैं जो हम प्रूव करके आए हैं। सेकंड हम ये भी कह सकते हैं कि AD by AB का रेशियो किसके बराबर है, AE by AC के रेशियो के बराबर। और थर्ड एक और चीज यहां से आप कह सकते हो, वो कौन सी आ गई, AD by AB आ गया ना, सबसे पहले आएगा अब AB by DB बराबर है AC बराबर में AC। ये चीज भी आप बीपीटी से कह सकते हो। अगर प्रूफ करना चाहो तो यहां से ही प्रूफ हो जाएगा। दो इसको रेसिप्रोकल ना करके दोनों तरफ वन ऐड कर दो, दोनों तरफ अगर वन ऐड कर दोगे न्यूमरेटर क्या आएगा, AD plus में DB, AD plus में DB किसके बराबर, AB के बराबर, AB divide by DB, AE plus EC किसके बराबर, AC के बराबर, डिवाइड बाई EC, और वो चीज आपकी वहां से आ जाएगी। मतलब कि पहली ये, दूसरी ये और तीसरी ये, ये तीनों कंडीशन आप बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम के बेस पे लगा सकते हो। मतलब कि अगर आपको ये चीज गिवन है कि DE कोई लाइन है जो BC के पैरेलल है, तो एज पर कंडीशन जो आपको प्रूव करना है उस हिसाब से आप कोई भी तीनों में से कोई भी एक कंडीशन अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये तीनों कंडीशन मैंने आपको बता दी। अगर बीपीटी अप्लाई करनी है, अगर आपको ये गिवन है कि DE कोई लाइन है जो BC के पैरेलल है, तो आप ये भी कह सकते हो कि AD by DB का रेशियो किसके बराबर है, AE by EC के रेशियो के बराबर। या फिर आप ये भी कह सकते हो AD by AB का रेशियो, AD by AB का रेशियो किसके बराबर है, AE by AC के रेशियो के बराबर। या फिर आप ये भी कह सकते हो AB by DB का ratio AC by EC के रेशियो के बराबर है। इन तीनों में से कोई भी बात आप कह सकते हो यहाँ पे, ठीक है। ये वन टू थ्री यहाँ पे नोट मत करना, अलग से लिखना चाहो तो लिख सकते हो। कैसे लिखोगे, अगर ये नोट करना चाहो तो नोट कर लो साइड में लिख के कि if DE is parallel to BC, if DE is parallel to BC then number one ये पॉइंट लिखो, नंबर वन ये लिखो आप जो बेसिक सिक्स पॉइंट वन थ्योरम, और करके सेकंड पॉइंट लिखो ये, और करके थर्ड पॉइंट लिखो ये, ठीक है। ये तीनों चीज आप कह सकते हो कब, अगर डी लाइन आपकी बीसी के पैरेलल। कन्वर्स में भी बिल्कुल सेम चीज है, कन्वर्स में भी सेम चीज है। अगर ये तीनों चीज आपको गिवन है, तीनों में से कोई भी एक कंडीशन आपको गिवन है तो आप ये कह सकते हो कि डी जो है वो बीसी के पैरेलल है, ठीक है। वाइस वर्सा करके सेम ये चीज आप साइड में नोट कर लो, काफी इंपॉर्टेंट चीज है, आपके काफी काम आएगी, आगे एग्जाम्पल में भी यूज होगी। जैसे यूज करेंगे मैं आपको बता दूंगा। देखो यहाँ पे ये कंडीशन हमने यूज की है, ठीक है। तो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर वन, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। हमने क्या किया, बीपीटी आपको गिवन था कि डी पैरेलल है इससे बीसी के, तो बीपीटी हमने अप्लाई कर दी। अप्लाई करने के बाद जैसा हमें प्रूव करना था उस हिसाब से हमने पहले रेसिप्रोकल ले लिया। रेसिप्रोकल लेके हमने वन दोनों तरफ ऐड कर दिया। क्यों ऐड किया? ताकि ऊपर कंप्लीट टर्म बन जाए जो हमें चाहिए था, ठीक है। ये करने के बाद ये चीज़ हमारे पास आ गया जब हमने यहाँ पे रेसिप्रोकल कर दिया इसका, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट थ्योरम है आपकी जो बीपीटी है, हर एक एग्जाम्पल में आपकी यूज होगी जो आपकी 6.2 है। अब चलते हैं आगे, एग्जाम्पल नंबर टू क्या कहता है, देखो ABCD is a trapezium with AB parallel to DC and E and F are points on non-parallel sides AD and BC respectively such that EF is parallel to AB। ठीक है, आपको ये गिवन है कि ABCD आपके पास एक ट्रेपेजियम गिवन है, जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो, और आपको ये गिवन है कि AB जो लाइन है वो पैरेलल है DC के, ठीक है। E and F are points on non parallel side, E और F ऐसे पॉइंट्स हैं जो नॉन पैरेलल साइड्स पे हैं, ठीक है, AD and BC पे, ठीक है, such that EF is parallel to AB, और EF जो है वो पैरेलल है AB के, AB parallel है DC के, EF parallel है AB से। तो एक बात तो बताओ, EF DC के भी तो पैरेलल होगी, parallel to the same side. अगर कोई लाइन किसी साइड के पैरेलल है तो वो जिस साइड के पैरेलल है वो लाइन उसके भी पैरेलल होगी। मतलब कि AB अगर पैरेलल है DC के, अगर AB क्या है, पैरेलल है DC के, AB अगर पैरेलल है DC के, और आपको गिवन है EF जो है वो पैरेलल है किसके, AB के, AB parallel है DC के, AB parallel है DC के, EF parallel है AB के, तो EF अगर AB के पैरेलल है, E AB DC के पैरेलल है, तो EF DC के भी तो पैरेलल होगी, ठीक है। EF क्या होगी आपकी, DC के भी पैरेलल होगी। EF जो होगी वो क्या होगी आपकी, DC के भी पैरेलल होगी, ठीक है। अब प्रूफ क्या करना है, प्रूफ ये करना है कि AE by ED का रेशियो, AE by ED का ratio BF by FC के रेशियो के बराबर है। अब ये चीज प्रूफ करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, दो triangle होने चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो कंडीशन हम अप्लाई करते आ रहे हैं ये हमने किस पे अप्लाई की थी, ट्राइंगल्स के ऊपर अप्लाई की थी, ना कि क्वाड्रिलेटरल के ऊपर। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करेंगे एक कंस्ट्रक्शन मतलब इस क्वाड्रिलेटरल को हम यहां से ज्वाइन करके ए और सी को दो ट्राइंगल्स में क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, ठीक है। लॉजिक आपको बता दूं मैं पहले, यहाँ पे हम कैसे करेंगे इसको, हमें जो प्रूफ करना है वो हम कैसे प्रूफ करेंगे।
हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे हम ए और सी को ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। ए और सी को हमने मान लो यहाँ पे ज्वाइन कर दिया और ये जो पॉइंट है ये मान लो पॉइंट है ओ, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपका क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी मतलब ट्रेपेजियम जो क्वाड्रिलेटरल गिवन है आपको, वो क्या हो गया, दो ट्राइंगल्स में डिवाइड हो गया, एक तो ए डी सी में, एक सी ए बी में, ठीक है। अब क्योंकि ई एफ पैरेलल है डी सी के, अभी मैंने आपको बताया था ई एफ भी पैरेलल होगी डी सी के, तो एक बात बताओ ई एफ का ही तो पार्ट है ई ओ, तो ई ओ भी तो पैरेलल होगा डी सी के। अगर ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है तो इस लाइन का इतना टुकड़ा भी तो इस लाइन के पैरेलल होगा, इसका इतना पार्ट भी तो इसके पैरेलल होगा। तो वही बात यहाँ पे है, अगर ई एफ कंप्लीटली पैरेलल है डी सी के तो ई ओ भी पैरेलल होगी डी सी के। तो पहली कंडीशन यहाँ से अप्लाई करेंगे हम, बीपीटी, बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम, कौन सी, ए ई बाई ई डी का ratio A O by O C के रेशियो के बराबर है। सेम ई एफ पैरेलल है ए बी के, तो ओ एफ भी तो पैरेलल होगा ए बी के। अगर ये पैरेलल है तो यहाँ पे भी हम क्या अप्लाई करेंगे, BPT, C O by O A किसके बराबर है, F C by B F के बराबर है। बट एक चीज देखो तो ये पार्ट है ए ओ बाई ओ सी, ये दोनों में कॉमन है, ये दोनों में कॉमन है, यहाँ पे भी आएगा इस triangle में भी, और ये पार्ट यहाँ पे भी आएगा। तो मतलब दोनों की लेफ्ट हैंड साइड अगर इक्वल होंगी तो दोनों की राइट हैंड साइड भी इक्वल होंगी। इस लॉजिक से हम इसको प्रूफ करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं प्रूफ की तरफ। सबसे पहले लिख लेते हैं जो चीज़ हमें चाहिए। गिवन क्या है हमारे पास, गिवन ये है कि ए बी जो है वो आपकी पैरेलल है डी सी के, ठीक है, सच that and E F आपकी पैरेलल है ए बी के। ये दो चीज आपको यहाँ पे गिवन है, ठीक है। प्रूफ आपको क्या करना है वो चीज देखो, यहाँ पे लिखना चाहो तो लिख सकते हो A B C D is a trapezium such that A B is parallel to D C and E F is parallel to A B. कोई नहीं, मैं लिख के ही दिखा देता हूँ यहाँ पे। A B C D is a trapezium such that, ठीक है, शॉर्ट में लिख दिया हमने trapezium, A B C D is a trapezium such that A B is parallel to D C and E F is parallel to A B, ठीक है। अब प्रूफ क्या करना है, हमें प्रूफ करना है कि ए ई बाई ई डी का रेशियो किसके बराबर है, B F by F C के रेशियो के बराबर है। ये चीज हमें प्रूफ करनी है, तो प्रूफ करेंगे हम यहाँ पे। तो प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी। ए और सी पॉइंट को हमें ज्वाइन करना पड़ेगा सच that जो ए और सी पॉइंट को जब ज्वाइन करेंगे वो ई एफ लाइन को कहां पे इंटरसेक्ट करेगी, ओ पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी। ये चीज हम यहां पे लिखेंगे, join A C such that line A C intersect the line EF at point O, ठीक है, किस पॉइंट पे कट कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है, ओ पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। अब ये हमने मान ली। अब हमारे पास दो triangle बन गए, कौन कौन से, ए डी सी और सी ए बी। अब दोनों triangle को हम लेके चलेंगे। सबसे पहले लेते हैं इन triangle ए डी सी। अब सबसे पहले एक चीज लिख लेते हैं, हमें गिवन है क्या कि जो आपकी ए बी है वो पैरेलल है डी सी के और ई एफ पैरेलल है ए बी के। Given that AB is parallel to DC and EF is parallel to AB, this implies that आपकी जो EF है वो पैरेलल होगी DC के भी पैरेलल होगी, ठीक है। EF parallel to AB given है, वही मैंने चीज़ अभी आपको बताई थी। अगर AB parallel है DC के और EF parallel है AB के तो EF DC के भी पैरेलल होगी। क्यों? Parallel to the same side की प्रॉपर्टी से, ठीक है। EF is parallel to the DC because due to parallel to the same parallel side, ठीक है। अब इन triangle लेके चलते हैं हम, इन triangle ए डी सी, ठीक है, in triangle A D C, in triangle A D C आपकी ई एफ अगर पैरेलल है डी सी के, अभी हम मैंने आपको बताया ई एफ अगर पैरेलल है डी सी के तो ई ओ भी क्या होगा, पैरेलल होगा डी सी के। ई ओ अगर पैरेलल है डी सी के तो then by using B P T हम क्या लिख सकते हैं, ए ई बाई ई डी किसके बराबर है, ए ओ बाई ओ सी के बराबर है, ठीक है। ए ई बाई ई डी किसके बराबर है, ए ओ बाई ओ सी के बराबर है। In triangle A D C E O is parallel to D C, therefore A D by D C, A D by D C है क्या है, A E by E D, A E by A E by E D किसके बराबर है, ए ओ बाई ओ सी के बराबर है, ए ओ बाई ओ सी के बराबर है, ठीक है। ये आपके पास बन गए यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। कैसे लिखेंगे, using BPT, basic proportionality theorem से हम ये चीज़ लिख सकते हैं। अगर कोई लाइन किसी थर्ड साइड के पैरेलल है तो वो लाइन अदर टू साइड को इक्वल रेशियो में डिवाइड करती है। अब बात करते हैं in triangle C A B, in triangle C A B, तो triangle सी ए बी के अंदर जो आपकी ई एफ लाइन है वो ए बी के भी पैरेलल है, ई एफ जो लाइन है वो ए बी के पैरेलल, तो इसका मतलब जो इसका ये पार्ट है ओ एफ वो भी क्या होगा, पैरेलल होगा ए बी के। अगर ओ एफ पैरेलल है ए बी के, हम लिख लेते हैं यहाँ पे O F is parallel to A B, ठीक है।
ओ एफ अगर पैरेलल है ए बी के, then by using BPT हम क्या कह सकते हैं, ए ओ बाई ओ सी किसके बराबर है, बी एफ बाई एफ सी के बराबर है। या फिर ऐसे लिख दो सी ओ बाई ओ ए किसके बराबर है, सी एफ बाई एफ सी के बराबर है। ठीक है, तो यहां से क्या आएगा, A O by O C, A O by O C किसके बराबर है, बी एफ बाई एफ सी के बराबर है, बी एफ बाई में एफ सी के बराबर है। ये आपके पास आ गई सेकंड नंबर इक्वेशन। इसको भी कैसे लिखेंगे, यूजिंग बी पी टी या फिर बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। ठीक है, अब एक बात बताओ, इक्वेशन नंबर वन को देखो और इक्वेशन नंबर टू को देखो। ये वाला part A O by O C के बराबर है और ए ओ बाई ओ सी किसके बराबर है, बी एफ बाई एफ सी के बराबर है। तो इससे हम क्या कह सकते हैं, अगर ये दोनों चीज बराबर हैं तो ये दोनों चीज भी आपस में बराबर होंगी। क्यों? अगर इसको मैं पहले लिख दूं, इसको मैं बाद में लिखूं तो बात तो वही हो गई। अगर लेफ्ट हैंड साइड बराबर है तो राइट हैंड साइड भी आपस में बराबर होंगी। ठीक है, तो फ्रॉम वन एंड टू से हम क्या कह सकते हैं, from one and two we have, from one and two हमारे पास क्या है, जो आपकी ए ई बाई ई डी है, ए ई बाई में ई डी किसके बराबर आ जाएगा, बी एफ बाई एफ सी के बराबर आ जाएगा। और शायद यही हमें प्रूव करना था, A E by D is equal to B F by F C, A E by D is equal to B F by F C. ठीक है, तो यही चीज़ हमें क्या करना था, यहाँ पे प्रूव करना था। तो क्या किया हमने, एक बार ब्रीफली बता दूं। हमने कंस्ट्रक्शन की, ए और सी को ज्वाइन कर दिया जो कि ई एफ लाइन को ओ पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है। वहां से हमने दो triangle ले लिए, दोनों ट्राइंगल्स पे जो ये लाइंस है आपकी वो पैरेलल्स हैं। अगर पैरेलल हैं तो बीपीटी के हेल्प से हमने पहली कंडीशन अप्लाई कर दी, कौन सी, ये वाली कंडीशन अप्लाई कर दी। सेम सेकंड triangle पे भी हमने ये वाली कंडीशन अप्लाई कर दी। अब दोनों इक्वेशन में हमने देखा कि ए ओ बाई ओ सी और ए ओ बाई ओ सी क्या है, दोनों में कॉमन है। अगर ए ओ बाई ओ सी और ए ओ बाई सी दोनों में कॉमन है तो इसका मतलब ये अगर इसके बराबर है और ए ओ बाई ओ सी इसके बराबर है तो ये और ये दोनों भी आपस में बराबर होंगी। ठीक है, तो from one and two we have A E by E D is equals to B F by B C, और यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था। ठीक है, यही चीज हमें क्या करनी थी, यहाँ पे प्रूव करनी थी। ठीक है, समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो यहाँ पे देख सकते हो मेनली सारे क्वेश्चन आपके बीपीटी पे ही सॉल्व बेस्ड हैं सारे। मतलब जहां पे आपको पैरेलल लाइंस दिख गई, सीधा सा मतलब है बीपीटी अप्लाई कर दो। ठीक है, जहां पे पैरेलल लाइन दिख रही है बस वो सोचना पड़ेगा कि आपको किस तरीके से अप्लाई करनी है। अब जैसे ये जो पिछला क्वेश्चन था, यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल ट्रेपेजियम गिवन था, अब ये लाइन इसके पैरेलल तो गिवन थी, बट आप ये थोड़ी कह सकते हो डायरेक्टली ये, ये इसके इक्वल है और ये इसके इक्वल है, नहीं, वो triangle के केस में अगर कह सकते हो, अगर जहाँ पे तीन साइड अगर आपको गिवन है, अगर कोई लाइन किसी थर्ड साइड के पैरेलल है तो वो लाइन अदर टू साइड्स को इक्वल रेशियो में डिवाइड करती है। किसके केस में? triangle के केस में, ना कि क्वाड्रिलेटरल के केस में, ठीक है। बट इस क्वेश्चन से हम ये भी कह सकते हैं अगर कोई ट्रेपेजियम या फिर कोई क्वाड्रिलेटरल की ऐसी कोई लाइन है जो दोनों साइड के क्या है, पैरेलल है, तो इसका मतलब क्या है, वो लाइन अदर टू साइड्स को इक्वल रेशियो में डिवाइड करेगी, जो कि आपने यहाँ पे भी देख लिया, ठीक है। देखा जाए तो हर एक क्वेश्चन आपस में खुद क्या है, एक थ्योरम की बेस पे ही काम कर रहा है, एक नई से नई प्रॉपर्टी, नई से नई चीज आपको यहाँ से सीखने को मिल रही है, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो example number three, in figure 6.16 PS is equal to S Q, P S divide by S Q, sorry P S divide by S Q किसके बराबर है, P T divide by T R. ये चीज कहीं पढ़ी है क्या हमने? अरे हाँ, कन्वर्स ऑफ बीपीटी तो है ये, सही बात है ना। ये आपकी किसकी स्टेटमेंट गिवन है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी की गिवन है कि कन्वर्स ऑफ बीपीटी जब हमने की थी यही कंडीशन हमें क्या होती थी, गिवन होती। तो ऐसे चीजों को समझना है देखते कि क्या चीज आपको गिवन है, ठीक है। तो हमें ये गिवन है P S by S Q का रेशियो किसके बराबर है, P T by T R के रेशियो के बराबर है। इसका मतलब मैं कन्वर्स ऑफ बीपीटी यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ, जो क्या कहती है अगर ये रेशियो आपको गिवन है तो ये लाइन इस लाइन के क्या होगी, पैरेलल होगी, ठीक है। ये साथ में मैं आपको लॉजिक भी बता रहा हूं क्वेश्चन पढ़ने के साथ साथ, ठीक है। और एक चीज और गिवन है, एंगल पी एस टी किसके बराबर है, एंगल पी आर क्यू के बराबर है। मतलब कि एंगल पी एस टी, देखो इसका मतलब ये नहीं है कि पी एंगल, इसका मतलब है जो बीच में जो एंगल आता है आपका वो वाला एंगल इसके मिडिल वाले एंगल से बराबर है, ठीक है। पी एस टी में मिडिल टर्म कौन सी आ रही है, एस, मतलब कि एस जो एंगल है वो आर एंगल के बराबर है, ठीक है। मतलब पी एस टी आपका पी आर क्यू के बराबर है। तो आपको प्रूव करना है कि पी क्या, P Q R is an isosceles triangle. जो आपका पी क्यू आर है वो एक आइसोसेलेस triangle. आइसोसेलेस triangle क्या होता है, जिसकी दो साइड क्या हो, बराबर हो, वो चीज हमें प्रूव करनी है। तो वो चीज प्रूव करने के लिए मुझे क्या दिखाना पड़ेगा, पी क्यू किसके बराबर है, पी आर के बराबर है। अब ये चीज मैं कहां से प्रूव करूंगा, अगर मैं ये प्रूव कर दूं कि ये जो एंगल है आपका, ये एंगल, ये एंगल कौन सा, पी क्यू आर, जो क्यू एंगल है ये एंगल are के बराबर है। अगर ये चीज मैं प्रूव कर दूं कि क्यू एंगल are के बराबर है तो मेरा काम हो जाएगा। कहोगे सर कैसे, आपने तो एंगल बराबर प्रूफ कर दिए। आपने पहले क्लास नाइन में एक प्रॉपर्टी पढ़ी हुई है, Sides opposite to equal angles are always equal, मतलब कि इक्वल एंगल्स के अपोजिट में जोन सी भी साइड होती हैं वो भी आपस में बराबर होती है। ठीक है, मतलब कि अगर ये दो इक्वल एंगल्स हैं, इसके अपोजिट में कौन सी साइड है, पी आर, इसके अपोजिट में कौन सी साइड है, पी क्यू, ये दोनों आपस में क्या होंगी, हमेशा बराबर होंगी। मतलब कि अगर कोई भी दो एंगल आपको गिवन है, इन दोनों एंगल के अपोजिट में जो भी साइड होंगी वो दोनों साइड आपस में भी हमेशा बराबर होती है। ठीक है, तो इस लॉजिक से मैं इसको प्रूव करूंगा। अब ये चीज कैसे प्रूव करूंगा कि ये एंगल इसके बराबर है, थोड़ा बैक में चलते हैं, स्टार्टिंग से चलते हैं। लॉजिक देखो क्या है, ये चीज आपको गिवन है, इसका मतलब क्या है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी एप्लीकेबल है। कन्वर्स ऑफ बीपीटी क्या कहती है, ये लाइन इसके पैरेलल होगी। अगर ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है तो एक बात बताओ, ये और ये एंगल बराबर होंगे या नहीं होंगे? कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स याद करो, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं, अगर कोई दो लाइन पैरेलल है तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हमेशा आपस में बराबर होते हैं। ठीक है, तो मतलब ये चीज तो मेरे पास आ गई, एंगल पी एस टी किसके बराबर होगा, एंगल पी क्यू आर के बराबर। अब एक बात बताओ, एंगल पी एस टी मेरे पास बराबर आ गया एंगल पी क्यू आर के, और मुझे गिवन क्या है, एंगल पी एस टी मुझे गिवन है किसके बराबर है, पी आर क्यू के बराबर है। तो यही चीज तो मुझे प्रूव करनी थी, यही चीज तो मुझे प्रूव करनी थी। दोनों की लेफ्ट हैंड साइड बराबर तो दोनों की राइट हैंड साइड बराबर, मतलब एंगल पी क्यू आर किसके बराबर हो जाएगा, एंगल पी आर क्यू के बराबर। तो यही चीज तो मुझे प्रूव करनी थी, एंगल क्यू किसके बराबर, एंगल आर के बराबर। तो अगर ये दोनों एंगल आपस में बराबर हैं तो इनके अपोजिट में जो साइड है वो भी आपस में बराबर होंगी। अगर दोनों साइड आपस में बराबर हैं तो मतलब ये कैसा triangle है, आइसोसेलेस triangle है। इस तरीके से हम इसको क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे। ठीक है, अब चलते हैं सॉल्यूशन की तरफ। ठीक है, तो सॉल्यूशन से पहले गिवन लिख लेते हैं, हमें क्या चीज यहाँ पे गिवन है। गिवन ये है, एक तो P S by S Q किसके बराबर है, P T divide by T R के बराबर है, एंड जो आपका एंगल पी एस टी है वो आपको गिवन है एंगल पी आर क्यू के बराबर आपको गिवन है। ठीक है, ये चीज आपको गिवन है, एक कंडीशन गिवन है आपको, साथ में एक एंगल इक्वल आपको गिवन है। ठीक है, आपको प्रूफ क्या करना है, to prove P Q R is an isosceles triangle, that is PQ is बराबर PQ बराबर है किसके, PR के बराबर है। अगर ये चीज आप प्रूव कर दो तो इसका मतलब क्या है, PQR एक क्या होगा, आइसोसेलेस triangle है। ठीक है, कोई भी दो साइड, तो हम यही प्रूव कर देंगे, कोई भी दो साइड इक्वल है तो PQ किसके बराबर, PR के बराबर है, तो इसका मतलब ये कैसा triangle है, आइसोसेलेस triangle है। तो सबसे पहले चलते हैं कंडीशन को लेके चलते हैं प्रूफ की तरफ। As it is given that, as it is given that PS by SQ is equal to PT by TR, PS by SQ is equals to PT by TR, मतलब कि ये चीज़ हमें गिवन है कि PS by SQ का ratio PT by TR के रेशियो के बराबर है। इसका मतलब क्या है, जो आपकी ST line है वो किसके पैरेलल है, QR के पैरेलल है, बाय कन्वर्स ऑफ BPT। ठीक है, इंप्लाइज that जो आपकी कौन सी, जो आपकी ST, हाँ ST जो लाइन है वो किसके पैरेलल है, QR के पैरेलल है, यूजिंग कन्वर्स ऑफ BPT। ठीक है, यूजिंग कन्वर्स ऑफ BPT से हम कह सकते हैं ST जो है वो क्या है, पैरेलल है। नाउ अगर ST parallel है किसके, QR के, अगर ST parallel है QR के, अगर ST parallel है QR के, तो हम यहाँ पे क्या कहेंगे, जो आपका PST angle है, जो आपका PST angle है वो किसके बराबर है, PQR के बराबर है, ड्यू टू कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स। ठीक है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स की वजह से। कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स पढ़े होंगे आपने क्लास 9 में, अगर कोई दो भी लाइन पैरेलल है तो वहां पे वर्टिकली अपोजिट भी पढ़े थे आपने, अल्टरनेट भी पढ़े थे और कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स भी आपने पढ़े थे। ठीक है, तो यहाँ पे कौन से एंगल इक्वल होंगे, PST बराबर होगा PQR के। जो एंगल PST है वो किसके बराबर होगा, एंगल PQR के बराबर होगा। यहाँ पे लिख दोगे कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स। ठीक है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स। ठीक है, ऑल्सो जो चीज हमें गिवन है वो क्या गिवन है कि एंगल जो PST है वो PRQ के बराबर है। जो आपका एंगल PST है वो आपका एंगल PRQ के बराबर है। इसको मान लो इक्वेशन नंबर 1, इसको मान लो इक्वेशन नंबर 2। ठीक है, तो नाउ फ्रॉम 1 एंड 2 हमारे पास क्या आ गया, PST इसके बराबर, PST इसके बराबर है। अगर लेफ्ट हैंड साइड आपस में बराबर है तो राइट हैंड साइड भी आपस में हमेशा बराबर होती है। तो from 1 and 2 we have, from 1 and 2 we have angle P Q R is equals to angle P R Q. P Q R is equals to P R Q. अगर ये दोनों एंगल आपस में बराबर हैं, एक ये एंगल और एक ये एंगल, अगर ये दोनों एंगल आपस में बराबर हैं तो इसका मतलब पी क्यू और पी आर भी आपस में बराबर होंगी। क्यों? Side opposite to the equal angles property से। ये प्रॉपर्टी आपने पढ़ रखी है, अगर किसी भी दो इक्वल एंगल के अपोजिट में दो कोई भी साइड होंगी वो भी आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। अगर कोई दो एंगल है, इन दोनों एंगल के अपोजिट में जो दो साइड हैं दोनों आपस में हमेशा बराबर होती है, ठीक है। सेम कन्वर्स भी ट्रू होता है, अगर दोनों साइड इक्वल हैं तो इनके अपोजिट वाले दोनों एंगल भी हमेशा इक्वल होते हैं, हमेशा याद रखना, ठीक है। कन्वर्स भी ट्रू होता है इसका, ठीक है। तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं, पी क्यू किसके बराबर है, पी आर के बराबर है। Implies that P Q is equal to P R since sides opposite to equal angles are always equal, ठीक है। देखो ये जो कारण होता है वो आपको साइड में जरूर देना होगा, ठीक है, वरना आपके नंबर वहां पे कट कर लिए जाएंगे। जैसे अगर आप साथ में रीजन नहीं दोगे तो वहां पे नंबर आपको कम दिए जाएंगे, ठीक है। और यही चीज आपको प्रूव करनी थी कि therefore triangle P Q R is an isosceles triangle, ठीक है, क्योंकि पी क्यू और पी आर बराबर है, मतलब कि इस triangle की दो साइड अगर आपस में बराबर है तो वो triangle कैसा है, एक आइसोसेलेस triangle आपको गिवन है, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पे प्रूफ करनी थी, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमने बीपीटी का यूज किया, बीपीटी का नहीं, हमने यहाँ पे कन्वर्स ऑफ बीपीटी का यूज किया, क्योंकि हमें कंडीशन गिवन थी। अब की बार हमें ये नहीं गिवन था कि ये साइड इसके पैरेलल है, अब की बार कंडीशन गिवन थी रेशियो की, कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो आपको क्या गिवन है, कॉरस्पॉन्डिंग साइड नहीं सॉरी, जो आपकी अदर टू साइड है triangle की उनका रेशियो आपको क्या गिवन है, इक्वल गिवन था, ठीक है। तो एंगल भी, लाइन क्या होंगी आपस में, पैरेलल होंगी। अगर पैरेलल हैं तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स की प्रॉपर्टी अप्लाई कर दी, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल है, ये चीज आपको गिवन थी। लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड साइड भी आपस में बराबर होंगी। अगर राइट हैंड साइड के दोनों एंगल आपके बराबर हैं तो इनके अपोजिट जो साइड होती है वो भी आपस में हमेशा बराबर होती है according to the property as you have already studied, ठीक है। तो अगर दोनों साइड आपस में बराबर हैं तो इसका मतलब क्या है, पी क्यू आर एक आइसोसेलेस triangle आपको गिवन है, ठीक है।
समझ में आ गया? ये आपके पास तीन एग्जाम्पल थे जो 6.2 में आपको गिवन थे, ठीक है। अब हम चलते हैं एक्सरसाइज क्वेश्चन की तरफ, कुछ एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन क्या आपको गिवन है देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट क्या गिवन है क्वेश्चन देखो। इन फिगर 6.17, बिल्कुल यही फिगर है आपके सामने, 1 and 2 D is parallel to BC। जो आपकी DE लाइन है वो BC के पैरेलल है, DE जो लाइन है वो BC के पैरेलल आपको गिवन है, ठीक है। जब भी पैरेलल लाइन 6.2 में दिमाग में आए, एक ही चीज दिमाग में आनी चाहिए। अगर आपको ये नजर आ रही है DE कोई भी लाइन है जो थर्ड साइड के पैरेलल है, सीधी सी एक बात दिमाग में आना चाहिए, रेशियो इक्वल होगा अदर टू साइड का, बस बीपीटी अप्लाई होगी वहां पर, ये चीज आपको बतानी है, ठीक है। बीपीटी क्या होगी वहां पे अप्लाई होगी, ठीक है, ये चीज आपको वहां पे देखनी है। अब नेक्स्ट यहां पे आप देखोगे, नेक्स्ट यहाँ पे आप देखोगे कि जो अदर टू साइड्स हैं वो आपको गिवन है इक्वल, मतलब कि ये जो लाइन है ये इसके पैरेलल गिवन है, और नेक्स्ट जो DE लाइन है ये भी आपकी किसके इक्वल गिवन है, पैरेलल गिवन है BC के। अगर ये पैरेलल गिवन है BC के तो हमें प्रूफ क्या करना है, फाइंड EC, मतलब कि EC की लेंथ हमें फाइंड करनी है दोनों पार्ट में। दोनों पार्ट में हमसे ये पूछा गया है कि यहाँ पे जो triangle गिवन है इसमें भी EC की लेंथ बताओ और इस triangle में भी आप EC की लेंथ ही बताओ। यहाँ पे EC की नहीं, यहाँ पे आपसे पूछा गया है BD, AD की। AD कहाँ पे गिवन है, ये रहा, ठीक है। फर्स्ट पार्ट में आपसे EC की लेंथ पूछी गई है और सेकंड पार्ट में आपसे AD की लेंथ वहां पे पूछी गई है, ठीक है। फर्स्ट पार्ट में EC की और सेकंड पार्ट में आपसे AD की लेंथ यहाँ पे पूछी गई है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। Converse BPT basic proportionality theorem apply करेंगे। अगर कोई लाइन थर्ड साइड के पैरेलल है, अगर कोई लाइन थर्ड साइड के पैरेलल है तो उस केस में ये लाइन अदर टू साइड्स को इक्वल रेशियो में डिवाइड करते हैं। ये हमने पहले दिन ही पढ़ लिया था, ठीक है। तो अब हमें कोई दिक्कत नहीं, हम इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो DE is parallel to BC, therefore AD by DB, AD by DB का रेशियो किसके बराबर होगा, AE by AE by EC के रेशियो के बराबर होगा, ड्यू टू यूजिंग BPT, मतलब कि बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम के अकॉर्डिंग। अब क्या करो, वैल्यू पुट कर दो। AD की कितनी है 1.5, DB की वैल्यू 3, AE की वैल्यू 1 और EC की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है।
तो इसको कैंसिल आउट करेंगे पॉइंट से जीरो, फिफ्टीन टू जर थर्टी, तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करके ईसी को मल्टीप्लाई करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई टू वन जर टू, तो ईसी की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, टू सेंटीमीटर आ गई। यही आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना था, ठीक है। पहले पार्ट में नॉर्मली आपको बीपीटी अप्लाई करनी थी, तीन साइड की लेंथ आपको गिवन थी, फोर्थ साइड आपको फाइंड आउट करनी थी, तो सिंपली कैलकुलेशन करके आपने यहाँ पे फाइंड आउट कर ली। अब बात करते हैं सेकंड पार्ट की। तो सेकंड पार्ट में भी आपको क्या गिवन है, जो डीई है वो क्या है, पैरेलल है किसके, बीसी के पैरेलल है। तो मतलब कि अगर डीई पैरेलल है बीसी के, देन यूजिंग बीपीटी हम क्या कह सकते हैं, एडी बाई डीबी किसके बराबर है, एई बाई ईसी के बराबर है, ठीक है। जो आपकी एडी बाई डीबी है वो किसके बराबर है, एई अपॉन में ईसी के बराबर है, यूजिंग बीपीटी, ठीक है। अब क्या करो, वैल्यू पुट कर दो, एडी हमें फाइंड आउट करना है, डीबी की वैल्यू हमें गिवन है 7.2, एई की वैल्यू भी हमें गिवन है 1.8 और ईसी की वैल्यू भी हमें गिवन है 5.4। पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, अठारह तीये चौवन, ठीक है। तो एडी की वैल्यू कितनी आई, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो 7.2 से, 7.2 न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में 3, तो डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, थ्री टू जर सिक्स, थ्री फोर जर ट्वेल्व, टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर, ठीक है। यही इतना ही आएगा ना, 7.2 है ना, हाँ 7.2 डिवाइड बाई 3, ठीक है। तो स-, 2.4 सेंटीमीटर आपके पास क्या आ गया, राइट आंसर यहाँ पे आ गया, ठीक है, ठीक है, ये आपके पास आ गया राइट आंसर। एडी की लेंथ आपको यहाँ पे फाइंड आउट करनी थी, ठीक है। यहाँ पे आपको ईसी फाइंड आउट करना था, यहाँ पे आपको एडी फाइंड आउट करना था, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन है देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये गिवन है कि E and F are points on the sides P Q and P R respectively of a triangle P Q R. एक पी क्यू आर कोई triangle है, पी क्यू आर, ठीक है। ई और एफ क्या है, पॉइंट्स हैं, कौन सी साइड पे, ई तो पॉइंट है पी क्यू पे, ई तो पॉइंट है यहाँ पे, और एफ पॉइंट है आपका पी आर पे, और इन दोनों को ज्वाइन कर दो यहाँ पे, ठीक है। For each of the following case state whether E F is parallel to Q R. अब आपको कन्वर्स ऑफ बीपीटी बतानी है। आपसे ये पूछा गया है कि एक triangle गिवन है, उस triangle में ई और एफ कोई दो पॉइंट हैं, उन दोनों को ज्वाइन कर दिया गया तो एक लाइन बन गई। तो ये बताओ ई एफ जो है वो पैरेलल है या नहीं क्यू आर के, ई एफ पैरेलल है या नहीं क्यू आर के। तो कन्वर्स ऑफ बीपीटी क्या कहती है, अगर ई एफ पैरेलल होगा क्यू आर के, कब पैरेलल होगी, अगर दोनों साइड्स का रेशियो क्या हो, इक्वल हो, तभी जाके आपकी ई एफ क्या होगी, पैरेलल होगी क्यू आर के। तो तीन पार्ट गिवन है, तो तीनों पार्ट से हम क्या करेंगे, रेशियो चेक करेंगे। अगर रेशियो बराबर आ गए तो इसका मतलब क्या है, ई एफ पैरेलल है क्यू आर के। अगर रेशियो इक्वल नहीं आए तो इसका मतलब क्या है, ई एफ पैरेलल नहीं है क्यू आर के। तो पहला केस, अगर हमें चेक का, यहाँ पे चेक क्या करेंगे हम, PE divide by E Q किसके बराबर होगा, P F divide by F R के बराबर होगा। ये चीज हमें चेक करनी है। अगर ये चीज ट्रू है तो कन्वर्स ऑफ बीपीटी से, कन्वर्स ऑफ बीपीटी से हम क्या कह सकते हैं, आपकी ई एफ जो है वो पैरेलल है किसके, क्यू आर के पैरेलल है। ठीक है, बीपीटी से हम क्या कह सकते हैं, अगर ये पैरेलल है तो ये चीज कह सकते हैं, बट अगर ये चीज ट्रू है तो हम कह सकते हैं कि ई एफ आपकी क्यू आर के पैरेलल है। तो ये चीज हमें चेक करनी है, अगर ये चीज ट्रू हो गई तो ये चीज हम यहाँ पे कह सकते हैं। तो पहला क्या गिवन है हमारे पास, पीई बाई ई क्यू किसके बराबर है, P F by F R के बराबर है। पीई की वैल्यू कितनी गिवन है, 3.9, ई क्यू की वैल्यू कितनी गिवन है, 3, तो इसकी वैल्यू आ गई 1.3 सेंटीमीटर। ठीक है, 3 से कैंसिल आउट करोगे तो 3 1 जा 3, 3 3 जा 9। अब P F by F R check कर लो, P F by F R, P F by F R, P F की वैल्यू 3.6 और एफ आर की वैल्यू 0.2.4। अब इसको करते हैं चेक, तो एग्जैक्टली तो डिविजिबल होगी ही नहीं, क्यों, ये तो कंप्लीटली डिविजिबल हो गया था, बट ये तो कंप्लीटली डिविजिबल होगा ही नहीं। बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस। यहाँ पे सेंटीमीटर लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि आप एक रेशियो निकाल रहे हो। ठीक है, तो मतलब पी बाई ई क्यू की वैल्यू कितनी आई, 1.3 बाई 1, और P F by F R की वैल्यू कितनी आई, 3 बाई 2। तो आपस में क्या है, बराबर नहीं है। ठीक है, क्योंकि इसकी वैल्यू कितनी है 1.3 बाई 1 और इसकी वैल्यू 3 बाई 2, तो ये आपस में बराबर नहीं है। Therefore E F is not parallel to, ऐसे भी लिख सकते हो, पैरेलल लाइंस को कट कर दो, या फिर E F is not parallel to Q R, इस तरीके से भी आप इसको लिख सकते हो। ठीक है, इसी तरह बात करें सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, फॉर्मूला बिल्कुल सेम अप्लाई करेंगे हम, फॉर्मूला बिल्कुल सेम अप्लाई करेंगे पीई बाई ई क्यू और P F by F R का। ठीक है, <clears throat> तो यही चीज हमें फाइंड आउट करनी है। पीई किस, पीई बाई ई क्यू निकालेंगे सबसे पहले। पीई बाई ई क्यू किसके बराबर, पीई की वैल्यू कितनी है 4, ई क्यू की वैल्यू 4.5। ई क्यू लिखो या क्यू ई लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, बात बराबर ही है। तो मतलब ये तो आपके पास आ गया 40 डिवाइड बाई 45, मतलब 5 8 जर 40, 5 9 जर 45।
पॉइंट कैंसिल करेंगे तो ऊपर जीरो आएगा, ठीक है। जब भी हम पॉइंट हटाते हैं तो ठीक अपोजिट में, अगर न्यूमरेटर से हटा रहे हैं तो डिनोमिनेटर में, अगर डिनोमिनेटर से हटा रहे हैं तो न्यूमरेटर में क्या होता है, एक जीरो से हम मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब टेन से हम मल्टीप्लाई, एक पॉइंट से टेन, ठीक है। ये देखा जा रहा है पॉइंट हम कौन से प्लेस से हटा रहे हैं, वंस प्लेस से हटा रहे हैं या टेंस प्लेस से हटा रहे हैं, ठीक है। अगर टेंस प्लेस से हटाओगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई, ठीक है, वन से करोगे तो टेन से मल्टीप्लाई। ये आ गया आपके पास पी अपॉन क्यू की वैल्यू। अब निकालेंगे पी एफ अपॉन में आर एफ की वैल्यू। तो पी एफ अपॉन में R F, P F upon में आर एफ, मतलब पी एफ की वैल्यू कितनी है एट और आर एफ की वैल्यू वन। मतलब कि अब यहां पे आप देख सकते हो P by E Q, P E by A Q किसके बराबर है, P F by F R के बराबर है, ठीक है। पी बाई क्यू ई का रेशियो किसके बराबर है, P F by R F के रेशियो के बराबर है, मतलब दोनों की वैल्यू क्या है, बिल्कुल सेम है। देयरफॉर हम लिख सकते हैं पी बाई ई क्यू किसके बराबर है, P F by R F के बराबर है, P F by R F के बराबर है। तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं, जो आपकी कौन सी लाइन है ई एफ, वो लाइन आपकी क्या है, पैरेलल है क्यू आर के, वो लाइन क्या आपकी क्यू आर के पैरेलल है, ठीक है। अब ले गया लास्ट पार्ट, तो लास्ट पार्ट में भी देखते हैं हम क्या करेंगे। पी की पीई की वैल्यू कितनी गिवन है, जीरो पॉइंट एटीन। वैल्यू ध्यान से देख लेना, कहीं पीई की वैल्यू देखते ही पहले ये पुट कर दो वन पॉइंट टू एट। अब की बार पीई आपको यहाँ पे गिवन है, पहले आपको स्टार्टिंग में गिवन था, पीई अब की बार यहाँ पे गिवन है, और ई क्यू आपको, ई क्यू आपको गिवन नहीं है क्या, P E by E Q, Q E given होगा ना, फिर कौन सा triangle गिवन है ये, पी क्यू आर और E F, P Q P R, P Q, हाँ काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है भाई, बिल्कुल इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि आपको यहाँ पे क्या गिवन है, पी क्यू गिवन है, मतलब कंप्लीट। याद करो तीन केस मैंने आपको बताए थे, तीन इंपॉर्टेंट केस। पी क्यू अगर बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम अगर ट्रू है तो उस केस में आपकी पी बाई ई क्यू का रेशियो या फिर P E by P Q का रेशियो और या फिर P Q by P E का रेशियो, ई क्यू का रेशियो आपस में बराबर होता है, ठीक है। तो वही केस आपको गिवन है, आपकी बार पी क्यू गिवन है और छोटी लेंथ कौन सी गिवन है, पी ई गिवन है आपको। तो जो एग्जाम्पल नंबर वन में हमने ट्रू किया था वो चीज हमें यहाँ पे ट्रू करनी है। तो यही चीज हम कंडीशन यहाँ पे चेक करेंगे, कौन सी, यहाँ पे हम कंडीशन चेक करेंगे PE divide by P Q, PE divide by P Q आपके किसके बराबर होनी चाहिए, P F divide by P R के, P F divide by P R के बराबर होनी चाहिए, क्योंकि यही चार वैल्यू आपको यहाँ पे गिवन है, P, P Q, P R, P E और पी एफ, ठीक है। तो ये वैल्यू पुट करेंगे, पी ई की वैल्यू कितनी है जीरो पॉइंट एटीन और पी क्यू की वैल्यू वन पॉइंट टू एट।
तो PE by P Q किसके बराबर है, PE की वैल्यू 0.18 और PQ की वैल्यू 1.28 आपको गिवन है, यही गिवन है ना 1.28, ठीक है। इसी तरह नेक्स्ट हम इसकी वैल्यू पुट कर लेते हैं एक बार, PF by PR किसके बराबर है, PF की वैल्यू कितनी गिवन है, PF आपको गिवन है 0.36 और 2.56, 0.36 और 2.56, PR की वैल्यू 2.56। अब इसको करो सिंप्लीफाई, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, क्योंकि ये भी 100 प्लेस पे, ये भी 100 प्लेस पे, 2 से डिवाइड करेंगे 2 9 जार 18, 2 6 जार 12 और 2 4 जार 8, ठीक है। ये आगे और कैंसिल आउट नहीं होगा, नाइन बाई सिक्सटी फोर। अब यहाँ पे चेक करेंगे, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, क्योंकि 100 प्लेस पे है बिल्कुल सेम। 2 से डिवाइड करो, अठारह दूनी छत्तीस और यहाँ पे 2 2 और यहाँ पे हाँ टू एट जा सिक्सटीन, अठारह, फिर से कैंसिल करो 2 से 9, 2 4 जा 12, यहाँ से नहीं, टू सिक्स जा टू, नाइन बाई सिक्सटी फोर। तो यहाँ पे वैल्यू कितनी आ रही है आपकी, नाइन बाई सिक्सटी फोर आ रही है, जीरो पॉइंट थर्टी सिक्स ही है ना वो, zero point thirty six divide by two point five six, ठीक है। तो इससे डिवाइड करेंगे तो आपकी वैल्यू क्या आएगी, एटीन बाई टू नाइन जार एटीन, टू सिक्स जार ट्वेल्व, टू फोर jar nine by sixty four, यहाँ पे भी नाइन बाई सिक्सटी फोर और यहाँ पे भी आपका नाइन बाई सिक्सटी फोर ही आएगा, ठीक है। तो मतलब कि इनका रेशियो अगर आपस में बराबर है तो मतलब जो आपकी कौन सी लाइन है, ई एफ लाइन क्या होगी, क्यू आर के भी बराबर पैरेलल होगी। किस कंडीशन से, बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी से, ठीक है। अगर ये कंडीशन भी ट्रू होती है, एग्जांपल नंबर 1 हमने यही प्रूफ किया था, याद करो नाम वहां पे कुछ और था A B A C, but यहाँ पे प्रूफ हमने यही किया था, P divide by P Q किसके बराबर था, P F divide by P R के बराबर था, ठीक है। तो आज यहीं तक ही करेंगे हम, ठीक है। कल यहाँ से ही कंटिन्यू करेंगे आगे जो भी क्वेश्चन है 6.2 के, तो यहाँ तक जितने भी क्वेश्चन कर लिए उनको अच्छे से प्रैक्टिस करके आना। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताना। तो आज के लिए इतना ही, thank you.